डरावनी यानी कि जो हॉरर जो सीरीज हैं, मूवीज हैं, मैंने काफी सारी देखी हैं और इस बार जो मैंने एक जो सीरीज देखी है Them Web Series, इसका सीजन वन ही मैंने देखा जिसको अमेज़न के ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज किया गया था 2021 के अंदर। सीजन वन ही मैंने कंप्लीट किया, दस एपिसोड हैं और हर एपिसोड की जो लेंथ है वो तकरीबन 40 से 50 मिनट के आसपास रखी गई है। और इस सीरीज को मैं ऐसे कह सकता हूँ कि यार ये भाई साहब मेरा एक अलग ही एक्सपीरियंस रहा है। जितनी मैंने मूवीज और सीरीज वो हॉरर वाली देखी है उनका एक्सपीरियंस थोड़ा सा अलग था, लेकिन इसमें बहुत ज्यादा एक डिफरेंट हॉरर एंगल मुझे देखने को मिला है। जो अच्छा है या बुरा है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इस सीरीज की कहानी की हम चर्चा कर लेते हैं। एक जो इस सीरीज के अंदर, इसके सीजन वन के अंदर जो हमें कहानी देखने को मिलने वाली है, इस सीरीज में एक तो टाइम पीरियड 1950 का दशक रखा गया है। 1950 के टाइम में एक तरीके से समझिए जब ये अमेरिका के अंदर गुलामी का एक दौर चला करता था, अब वो गुलामी का दौर खत्म होकर जो काले लोगों को एक जीने का अधिकार दिया जाता है कि भाई तुम भी इक्वल हो। अब इसके बाद एक जो टाइम पीरियड देखिए 1950 का जो दशक है उसको the migration, the great migration के नाम से भी जाना जाता है। तो वहां पर जो एक सोच हुआ करती थी कि भाई साहब देखिए आपने गुलामी तो बेशक खत्म कर दी, लेकिन एक जो सोच है, जो मानसिकता है गोरे लोगों के बीच में, गोरे लोगों के दिमाग में, वो ये कि यार ये जो काले लोग हैं ये हमसे नीचे हैं, भाई ईश्वर ने हमें गोरा बनाया है, हम लोगों आ, मतलब कि गोरा इसलिए बनाया था कि हम लोगों के ऊपर राज कर सकें, उनको जीना सिखा सकें, क्योंकि उनकी गोरी चमड़ी नहीं है। और यही सोच आप देखेंगे ना कि भारत के ऊपर शासन करने वाले जो अंग्रेज हैं उनकी भी यही सोच रहा करती, जो उन अपने लिए इतना बढ़ा चढ़ाकर जो बोला करते थे क्योंकि हम गोरे गोरे हैं, ईश्वर ने हमें बनाया ही इसलिए ताकि हम तुम पर शासन कर सकें। खैर जो 1950 का जो दशक दिखाया जाता है कि भाई साहब जो काले जो लोग हैं वो यूएस के अंदर अब दूसरे स्टेट के अंदर यानी एक राज्य से दूसरे राज्य के अंदर माइग्रेट करना स्टार्ट करते हैं, तभी द ग्रेट माइग्रेशन जो इस पीरियड को कहा गया है। इसी बीच जो एक ब्लैक परिवार है वो लॉस एंजलिस में रहने के लिए जाता है और लॉस एंजलिस में भी एक ऐसी जगह रहने के लिए जाता है जहां पर एक कॉलोनी के अंदर सिर्फ और सिर्फ गोरे लोग ही रहते हैं। अब उनकी मानसिकता वही गुलामी वाली है कि भाई जो काले लोग हैं वो गुलामी ही के गुलामी के लिए ही बने हैं, उनके लिए उनका व्यवहार या मानसिकता बिल्कुल भी नहीं बदली है। अब सोचिए कि ऐसे लोगों के बीच में रहने जाना कितना ज्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। ब्लैक फैमिली जो है यहाँ पर रहने जाती है तो इनको किस तरीके की समस्याओं का सामना करना पड़ता है कि भाई इनको ये लोग एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। ऊपर से ये लोग एक्सेप्ट तो छोड़िए कि अपने पास एक सीन मैंने देखा यार, वो इतना ज्यादा मुझे वो पिंच किया कि यार एक आपने देखा हो कि आ, हम हमारे घर के अंदर वॉलपेपर लगा लेते हैं जैसे दीवार के ऊपर, और एक छोटी सी चीज हमें खटकती है कि यार वो वॉलपेपर बीच में से फट गया। तो ऐसा इसमें दिखाया गया कि ये जो ब्लैक परिवार आया है तो यहाँ पर ये एक खटकने वाली चीज है, ये अच्छा नहीं लग रहा है, भद्दा लग रहा है। इस तरीके का भेदभाव जब देखने को मिलता है यार, अब सोचो कि अब उनका जो परिवार, जो एक परिवार यहाँ पर ब्लैक परिवार यहाँ पर रह के रहने के लिए अपने बच्चों के साथ रहने आए, उनके साथ जैसा व्यवहार किया जाता है, इवन उनको भगाने के लिए जो उन्हें तंग करना स्टार्ट किया जाता है, और इवन इतना ज्यादा उनको तंग किया जाता है कि भाई साहब वो देखा नहीं जाता, वो भयानक लेवल पे चला जाता है। इसके अलावा इस सीरीज के अंदर कुछ और भी चीजें हैं, केवल यही नहीं है कि आप सोचो कि ये गोरा परिवार जो है या गोरे जो लोग हैं वो इनको परेशान कर रहे हैं। इनके अलावा और भी आपको एक हॉरर एंगल भी देखने को मिलने वाला है। मैं उसके बारे में नहीं बता सकता क्योंकि आपको स्पॉइलर मिल जाएंगे। वो भी बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है जो इस सीरीज को बहुत अच्छा बनाता है। और इस लेवल तक वो चीजें दिखाई गई हैं उसके अंदर कि भाई साहब इन लोगों ये जो परिवार यहाँ पर रहने आया है, इनकी मानसिकता को, इनके मतलब मानसिक रूप से इतना ज्यादा प्रताड़ित किया जाता है कि खुद पर ही कंट्रोल नहीं कर पाते। वो जो चीज है ना यार, वाकई में दिल दहला देती है। इस सीरीज के अंदर कुछ एक ऐसे सीन मैंने देखे हैं यार कि वो देखते वक्त मुझे अपनी आंखें तक बंद करनी पड़ी, क्योंकि वो दृश्य इतने ज्यादा खतरनाक होते हैं, वो देखे ही नहीं जाते। और मैं सच कह रहा हूं कि अगर आप लोग बहुत ज्यादा सेंसिटिव हो, आपसे ऐसे सीन नहीं देखे जाते, तो भाई साहब आप ये सीरीज नहीं देख पाओगे, क्योंकि इसके अंदर वॉयलेंस बहुत ज्यादा एक्सट्रीम लेवल पर गया हुआ है। हॉरर जिस तरीके से इसमें दिखाया गया है वो मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगा। एक पुराने टाइम को, गुलामी को, प्लस इसमें हॉरर का एक एंगल डाला गया है, एक बहुत बढ़िया चीज मुझे लगी इसके अंदर। इस सीरीज के जितने भी कलाकार हैं, मैं सच कहूं यार, उन्होंने इतना ज्यादा, इतना बढ़िया काम किया है कि यार इसमें आप तो ऑलरेडी मतलब आपको इस सीरीज पसंद आएगी, स्टोरी वाइज पसंद आएगी, जिस तरीके के इसके अंदर सीन डाले गए हैं वो आपको पसंद आएगी, लेकिन चार चांद लगा देती है इनकी परफॉर्मेंस। मतलब कि ऐसे लोगों के बीच में रहना कि जो आपको पसंद नहीं करते, आपको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, तो वो एक्सप्रेशन साफ दिखलाई देता है उनके चेहरे के ऊपर। वो एक हॉरर, एक डर, एक भेदभाव के जो उनके साथ किया गया है, भेदभाव जो किया जा रहा है, वो उनके चेहरे पे साफ दिखता है। मुझे वो बहुत ज्यादा पसंद आई। कैरेक्टर डेवलपमेंट भी इस सीरीज में काफी ज्यादा बढ़िया लगा। जो मेन फोकस एक जो ब्लैक परिवार है उसके ऊपर जो किया गया है, जो एक कपल होता है लकी और हेनरी, जो यहाँ पर जो कपल है, उनके पीछे का रीजन दिखाया जाता है कि भाई ये माइग्रेट होके यहाँ पर इस शहर में क्यों रहने के लिए आए हैं, वो बहुत ज्यादा मुझे अच्छा लगा। देखिए इस सीरीज में इतना कुछ अच्छा है, इसकी कहानी, इसकी परफॉर्मेंस, कैमरा वर्क बहुत बढ़िया गया है। इतना कुछ अच्छा होने के बावजूद भी ये सीरीज काफी ज्यादा अंडररेटेड है। अब देखो यार, इस सीरीज के बारे में मुझे भी नहीं पता था, मुझे न, मैंने नहीं सुना था। ये तो एक सब्सक्राइबर है, मैं उनको thanks ही कहना चाहूंगा, यवर हसन करके नाम आ भी रहा होगा, तो मैंने लाइक भी कर रखा है, मतलब एक दिल का निशान भी दे रखा है। बाकी तुम तो करते हो नहीं यार कमेंट, मैं तुम करते तो मैं तुमको दिल दे देता। क्या तो इन्होंने मुझे बताया, मैं फिर से thanks कहूंगा कि इनकी वजह से मैं ये एक अच्छी सीरीज जो है वो मिस कर रहा था, मैंने उनकी वजह ये सीरीज देखी। तो ये काफी ज्यादा अंडररेटेड है कि भाई इतनी बढ़िया स्टोरी होने के बावजूद, इतनी अच्छी परफॉर्मेंस होने के बावजूद, इतना कुछ अच्छा, इतना भयानक, इतना हॉरर चीज देने के बावजूद भी ये सीरीज बहुत ज्यादा अंडररेटेड है, लोगों तक इसकी पहुंच नहीं बन पाई है।
तो ये हो गई इस सीरीज की अच्छी अच्छी बातें। तो कमियां क्या हैं इस सीरीज के अंदर? देखो कमी के अंदर मुझे इसके 10 एपिसोड ही लगे, इतनी ज्यादा एपिसोड एक तरीके से जो इंटरेस्ट है शुरू से लेकर आखिर तक वो बहुत ज्यादा एक डिफिकल्ट टास्क है यार वो बनाए रखना। तो इस सीरीज में वो कमी मुझे लगी कि यार वो इंटरेस्ट जो है वो कहीं कहीं ब्रेक होता है। और इस सीरीज में आप देखेंगे ना स्टार्टिंग में कहानी जो है वो एक अलग तरीके से शुरू होती है, लेकिन लास्ट तक या बीच में जाते जाते एक अलग ही स्ट्रेंज कहानी आपके सामने बनकर आती है, वो थोड़ा बहुत आपको डिस्टर्ब कर सकती है। तो ये एक मुझे इसकी कमी लगी। बाकी देखो मेरी तरफ से तो इस सीरीज को मैं देना चाहूंगा 8 आउट ऑफ 10। अगर आप लोगों ने इस सीरीज देखी तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी, और नहीं देखी है तो यार वेट किसका कर रहे हो, एक बार इसके फर्स्ट सेकंड थर्ड ये 3 एपिसोड देखो, डेफिनेटली आपका इंटरेस्ट बनेगा। Hindi डबिंग काफी बढ़िया है इस सीरीज के अंदर। बाकी देखो वॉयलेंस है बच्चों के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है, काफी सारे सीन ऐसे होते हैं इसके अंदर आते हैं वो आप देख नहीं पाओगे, सेंसिटिव हो तो भाई साहब ये सीरीज डेफिनेटली आपके लिए तो बिल्कुल भी नहीं है। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।